वाहरे बिहार का एजुकेशन सिस्टम नमस्कार मैं श्वेता और आप देख रहे हैं न्यूस फोनेशन बिहार सरकार कहती है कि बिहार की एजुकेशन को सुधारने के लिए उनसे जो बन पड़ेगा वो करेंगे यहां तक कि बिहार सरकार ने बिहार की एजुकेशन विवस्था को सुधारने के लिए एक नया नियम भी लागू कर दिया और ये नियम लागू किया गया BPSC के द्वारा कि BPSC आयोग जो है वो सिक्षक भरती परिक्षा जो है वो लेगी इससे जो टीचर बनेंगे उनके नौलेज को लेकर बिहार सरकार ये आश्वासन देगी जनता को कि आपके जो सिक्षक आपको पढ़ाने के लिए स्कूल में उपस्सित है उनके पास ग्यानों का भंडार होगा लेकिन क्या सचमुच बिहार की एजुकेशन विवस्था मुखमंतर नतीश कुमार सुधार रहे है या फिर जनता को सिर्फ और सिर्फ मुर्ख बना रहे है ये सवाल हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि BPSC सिक्षक बहाली परिक्षा के परिनाम जारी हो चुके है और इस परिनाम में जो रिजल्ट सामने आये हैं वो कही न कहीं बिहार की एजुकेशन सिस्ट्रम पर सवाल खड़ा करता है दरसल आपको हम बताती चलें की 30 से यानि की 32 से 40 फीसदी अंक लाने वाले जो सिक्षक हैं वो बिहार के बच्चों को ये सिखाएंगे कि आप 100% अंक कैसे ला सकते हैं क्या सच मुझे ऐसे सिक्षक बिहार के बच्चों को ये सिखा पाएंगे या फिर बिहार सरकार सिर्फ और सिर्फ इस BPSC बहाली में जुमलेवाजी कर रही है ये सवाल आज हमारे मन में नहीं बिहार की जनता मुख्यमंतर नतीश्ट कुमार से कर रही है बिहार सरकार से कर रही है एक तरफ जहां देश में नौकरियों की कमी है इसका एक बड़ा मुद्दा बना हुआ है वहीं एक ऐसी नौकरी भी है जहां सरकार को योग उमिद्वार नहीं मिल रहे है BPSC की एक रिपोर्ट के अनुसार काविल कैंडिडेट नहीं मिलने के कारण सिक्षकों के पद खाली छोड़ दिये गए है इन पदों के लिए बिहार सरकार ने बकायदा विज्यापन निकाले परिक्षाली इंटर्व्यू भी किये ऐसा तब हुआ जब कुछ पदों के लिए आठ लाग तक काविदन आये थे लेकिन कैंडिडेट मानक अब उस पर खरे नहीं उतर पा रहे है बिहार लोग सिवा योग से सिक्षक भरती परिक्षा के नतीजे जारी हुए तो चौकाने वाला सत्त भी सामने आया योग सिक्षक नहीं मिलने के कारण बड़ी संख्या में पद खाली हो गया है आयोग ने अपने ही नियम को सिथिल कर दिया गया है जो 75% सिट भरने का नियम था योग सिक्षक नहीं मिले तो नियम को भी सिथिल कर दिया गया है उश्यमाद में विद्यालों में भाशा के सक्षकों में 67% जो हैं वो खाली पद हैं हिंदी, इंगलिस, संस्कृत, उर्दू, समेत और छे भाशाओं में 9,979 पद थे जिन में मात्र 3,300 स्टूडेंट जो हैं वो सफल हुए हैं भाशा सिक्षकों के 6,679 पद खाली रह गये बीपेसी ने मंगलवार की शाम सबसे पहले क्लास 11 और 12 यानि के उश्यमादमिक स्कूलों के हिंदी विशेक सिक्षकों की कुल 3,221 खाली पद पर बहाली के लिए मात्र 525 सफल कैंडिडेट की लिस्ट जारी की है मात्र 17 परसंट कैंडिडेट ही सफल हुए हैं जबकि 83 परसंट अभियर्थी फेल हो गए हैं वही 2696 पद खाली रह गये हैं अंग्रेजी टीचर के रिजल्ट की बात करें तो इसमें 3535 रिक्त पद खाली हैं जिसमें से 2333 कैंडिडेट को काविल माना गया है तो अंग्रेज टीचर में 66% पद भरते हुए दिखाए दे रहे हैं जबकि 34% ही खाली छुटे हैं संस्कृत में 1289 रिक्त पदों में मात्र 200 अंठामन को ही सफलता मिली है उर्दू सिक्षक की तो हाल पूछिये ही मत 1749 रिक्त पदों पर मात्र 145 अभियर्थी सफल हुए हैं मात्र 8% पास ह हुए हैं बलकि 22 फिसदी जो है वो सीट खाली रखे मैथली सिक्षक में 30% का रिजल्ट हुआ है वहीं अगर हम बात करें बंगला टीचर की तो 27 पद में मात्र 1 कैंडिडेट सफल हुए हैं एक तरफ जहां बिहार सरकार ने ये फैसला लिया कि अब टीचर की जो बहाली कि उसमें BPS सिक्षक भरती परिक्षा ली जाएगी और इस परिक्षा में जो अभयरती पास होंगे वही बिहार के सिक्षक बनेंगे उन्हें ही राजकर्मी का दर्जा दिया जाएगा लेकिन जो कल रिजल्ट आई है इस रिजल्ट में कहीं न कहीं मुख्यमंतर नितीश कु दे रही है या फिर जुमलेबाजी कर रही है क्योंकि मात्र 32 से 40 प्रतीशत जो है सिक्षक भरती इसमें पास आउट हुए है और 32 से 40 परसंट लाने वाले सिक्षक भरती बिहार की सिक्षा विवस्था को कैसे सुधारेंगे बिहार के उस सरकारी स्कूल के बच्चे को कैसे उनको 100 परसंट मार्क्स लाने वाले कैसे बनाएंगे जो खुद 32 से 40 परसंट लाकर बैठ चुके है फिलाकले इस ख़वर में इतना ही तमाम बड़ी ख़वर के लिए देखा है